साइजन्सू दजगला साइजन्सू कॉन सेजन्सू क्या तुम उसे जानते हो हाँ सेजन्सू कर्तव दिखाने वाला पता है वो बहुत कमाल के कर्तव दिखाता है कई सारे हुनर है उसमें हम सम इसका शो देखने जाएंगे कॉन ये कलाकार कॉन है और ये कर्द क्या रहा है ये सड़कों पर कर्तर दिखाने वाला है वो करी तरह की जटलिंग करता है चड़ी भीकता है और बॉल पर भड़ियों के डामा डोल दी होता है कॉन किया ये वो ही मशूर कलाबाज है पर बिलकुँ सर तब तो ये सारे कर्टब मैं भी कर सकता हूँ अब ये देखो ना इस मेरेत है न पाधा न बीज ने कर्टब दिखाएगा ने अकलाकार अरे देखो वहाँ भी कुछ शुरू हो रहा है अब जांस्टर आप सबको कमाल के तब दिखाएगे वक्त आगया है जगलिंग का तरह ये बाल मुझे देंगे कॉन मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं है शो यही खत्म करते है जाओ च्राइब मुझ से यह कर्दब नहीं हो पाइर है मुझे पहले हुड़ी प्रेक्टिस करनी हो जी तुम्हें इतनी है रहा इनला किर मुझे बहुत क्यों हुड़ी है कभी कभी ऐसी भैकी बाते कर जाता हूं जाओ जाओ ऑर प्लेश लेकर आओ आप पेले प्लेट जगलिंग प्लेटिस करेंगे, वो तो सबसे मुश्किल है तब ही तो मज़ा आएगा इसे खरने में कॉन कुछ पाने के लिए कुछ पोना पड़ता है इस बार तो हो करी रहेगा यह नहीं यह मुझसे नहीं होगा इसी बाते आपके मुझसे अच्छी नहीं लगती, सर मुझे तसल्ली देने की कोशिश मत करो मैं किसी काम का नहीं हूँ मैं जा कर सो रहा हूँ पर पता नहीं आज मुझे नीन आएगे भी आना है नियोच सर मैं मशूर बन गया हूँ अकर मैं इन पर गम लगा दू और इन प्लेट्स को छड़ी पर चिपका दू तो यह गिरेंगी नहीं मैं सर को खुश रखने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ मैं कर फिर उनको होसना बढ़ाऊंगी और उनसे कहूँगी कि एक बर फिर कोशिश करें बच्चों के सामने अपने कर्दब दिखाएं यह मैंने क्या किया ओके सबसे पहले छड़ी को प्लेक के बीच में रखते हैं और फिर जोर से घुमाते हैं यह ओ देखने में आसान है पर सच में उतना आसान है नहीं पड़े भाया आप प्लेक चगलिंग करना चाहते हैं तो फिर यह लीजिए अरे यह तो पेपर डेश है हाँ भाया यह टूटेगी नहीं ना ओ ठैंक पकड़ो इसे देखना इस बार मैं नहीं गिरूँगा ओ वागई अब देखना मेरे कमाल का करता हूँ वाँ नियान को भी यह करना आता है वाँ याने इसमें भी हुनर है इधर देखो बच्चो इधर इस कला में मास्ट्री होनी ज़रूरी है अब यह देखो अब ही भी काफी को दिखाना बाब ही आए पता नहीं यह कहां से आओ गया इसने मेरी सारी ओडियन्स चींगी आओ लगता है तुमने हार माल ली माल ली हाई आओ यह प्लेट्स तो चिपकी हुई है अब मैं क्या करूँ यह वाली भी यह भी हर एक प्लेट्स चिपकी हुई है ओ तो तुम इतने घटी आहतकंडों का इस्तमाल करके करतब दिखा रहे थे हाँ मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता है मुझे पहले ही शक हो रहा था और अच्छा हूँआ मैंने यह सब देख लिया मुझे एंदे आदा सिपकी हुई मुझे वाल देख रहा है जो छूटे हैं और घटिया काम करते हैं मैं सच कह रहा हूँ मुझे इस बारे में कुछ नहीं पढ़ा हूँ लुक्च अभी मजा चकता हूँ मैंने ये सब नहीं किया किसी कौम की नहीं हो निया सेजानसू बहुत गुस्ते में है मुझे नहीं लगता है वो नियान को छोड़ेगा याँ याँ निए क्म विए जिया इन डूँते खचा, घाँ ठी zdrowlish जो गया जा जाँ में पखचा, ठी लुह मौल कोुछा खचा, घ। गया ज जा खचा कोई मौल को थे को पचा जुछा, जो गया जाएत seconds क्ले का पाँ छिर्सका नियेन, नियेन, निये दायार बारी नियू नियू पॉलती, अजर याँ याँ वरwach दो पत्ला बच्शvens करें चूलतो उन्जाडिक तो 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 उन्हें नहीं अब मैं तुमे नहीं छोड़ूंगा अब क्या होगा नियादार का हमला अब एक को और हमला अब जर अध्यान से सुनो कौन क्या कहती है सेजान सु सारी कलती मेरी है नियादार की नहीं लेकिन तुमने ऐसा आखिर की आई क्यों नियादार दुखी हो रहे थे वो सोच रहे थे क्योंने एक कुछ भी करना नियादा इसलिए तो ये बात है ठीक है इस बार में तुम्हें माफ कर देता हूँ क्योंकि तुम्हें अपने माली को खुश करने के लिए इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तुम बहुत अच्छे सारान सु तुम बहुत अच्छे हो तुम बिल्कुल अच्छे नहीं हो, तुम मेरे पीछे बढ़ गए थे, जबके मेरी कोई गलती नहीं थे वाकई बहुत बुरी हालत कर दी थी नियॉन की प्लीस सेरा, मुझे माफ कर दीजी जेखो कॉम को कितना बुरा लग रहा है तुम बहुत अच्छे हो, आप तो बहुत बड़े कलाकार है, आप तो छोटी-चोटी जगे से भी निकिल जाते हैं हाँ, मैं भी तुम से यह सीखना चाहता हूँ तुम है तुम है, मेरा स्टूडेंट मनना पड़ेगा जरा फिर से दिखाएं हाँ, जरूर क्यों नहीं ओके, तो ठीक है, चलो, अब शुरू हो जाओ अब देखो मेरा नया सर्ताब तो मैं चलता हूँ, बाबाई सेजान से बहुत अच्छ है, उसने मुझे थोड़ी बहुत जग्लिंग भी सिखाई है तो क्या तुम उसकी स्टूडेंट मनना चाहती थी नहीं सर्, मेरी जगा तो आपके चर्ड़ों में है दस तो, अब वक्त है मशूर लोगों की लिस्ट पड़ने का आज है हमारे बास एक खास मुनोर इंजेन वार्ड जो जदा है नियान को उन्होंने अपने कर्टब दिखा कर सच मुछ लोगों का दिल जीत लिया वा, क्या वाथ है, स्पेशल आवार्ड क्या बात है सर् अब मुझे अपनी मंसिल तक पहुशने का जरिया मिल गया ये सब नियांडर कभी नहीं कर सकता, कभी नहीं आपने बिलकुल चीका और हमेशा की तरह नमबर बॉन अब मैं जगलिंग की प्रैक्टिस करता हूँ नियांडर को खुश दिखकर मैं कितनी खुश हूँ मैं ये नहीं कर सकता, शायद मुझे अपना इडाला बदल कर कुछ और करना चाहिए नियांडर को खुश है नियांडर को खुश है, भाई आखिर इत्ते फाक से ही साही पर उसे स्पेशल आवार्ड तो मिल गया इतना खुश है कि नियांडर को खुश राना चाहता है यही मनोरंजन, यही हसी, यही सब कुछ चलता रहेगा अगले एपिसोड में भी, तो तब तक के लिए बाई बाई